हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इफ़ेक्टिव स्पान की, कि जो इफ़ेक्टिव स्पान होता है किसी भी beam या फिर slab के लिए वो हमको कितना कंसिडर करना होता है। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर आपको कुछ बता देता हूँ। तो gate का एडमिट कार्ड रिलीज़ हो चुका है, आप लोगों की तैयारी भी अच्छी चल रही है। अब बारी है उसको एनालाइज करने की। तो इसी के लिए unacademy लेकर आया है all India mock test for GATE 2022, जिसके अंदर आपको टॉप क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो कि टॉप एडुकेटर द्वारा बनाए गए हैं। पूरे के पूरे सिलेबस को कवर किया जाता है। ऑल इंडिया रैंकिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती है। रियल एग्जाम जैसा एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर होगा और जो जोन्स आपके वीक रह गए हैं उनको आप यहाँ पर स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, जिससे कि आपको मेन एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम्स ना हो। दोस्तों ये टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है। इनमें एनरोल करने के लिए मेरा कोड यूज़ कीजिएगा mohandangi10, जिससे कि आपको इंस्टेंट एंट्री मिल जाए। दोस्तों कॉम्बैट होता है हर संडे, कॉम्बैट को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसका बेनिफिट ये है कि आपको 100% स्कॉलरशिप देखने को मिलती है। साथ में जो लकी पार्टिसिपेंट्स होते हैं 100, उनको यहाँ पर, अ, कुछ रिवॉर्ड्स देखने को मिल सकते हैं, जैसे सैमसंग टैब हो गया, जे बी एल स्पीकर हो गया और भी बहुत सारे रिवॉर्ड्स यहाँ पर हैं। दोस्तों जो भी, अ, ई एस ई के लिए, अ, किसकी इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर एक गाइडेंस प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, उसमें भी आप एनरोल कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों ये भी। और अगर आप कोई 23, 24 के लिए तैयारी कर रहे हैं और प्लस या फिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं। अभी कुछ बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं जिनके अंदर आप एनरोल कर सकते हैं और एनरोल करने के लिए मेरा कोड यूज़ कीजिएगा mohandangi10, जिससे कि आपको इंस्टेंट 10% ऑफ देखने को मिलेगा। दोस्तों लाइव क्लास के दौरान अगर आपको कोई भी डाउट्स आता है तो यहाँ पर unacademy के अंदर एक ऑप्शन है रेज ए हैंड, जिसको आप एनेबल करके कोई भी एडुकेटर से अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। दोस्तों अगर क्वेश्चन सॉल्व करते करते अगर आपको डाउट आ जाता है तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो क्लिक करना है और ऐप के ऊपर अपलोड कर देना है। उसको बहुत ही कम टाइम में आपको वहाँ पर उसका वीडियो सॉल्यूशन देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर और भी बेहतरीन वे में आप अपनी तैयारी को बूस्ट करना चाहते हैं तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिसके अंदर one to one live mentorship आपको देखने को मिलेगी। मतलब एक एडुकेटर होता है या कोई भी एक मेंटर होता है आपके ऊपर जो कि आपकी कमियां वगैरह आपको बताता रहता है, जिससे कि आप उनको ओवरकम कर सके और अच्छी रैंक ला सके। दोस्तों स्पेशल क्लास के फीचर्स आपके सामने दिए गए हैं। आई होप ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। सो, दोस्तों अब हम यहाँ पर बात करते हैं इफेक्टिव स्पान की। डेट इज इफेक्टिव स्पान को मैं एल इफेक्टिव से डिनोट करूँगा। अब इफेक्टिव स्पान हम तीन अलग-अलग केसेस के लिए देखने वाले हैं। पहला जो केस है दोस्तों वो है हमारा कि जब हमारे पास सिंपली सपोर्टेड slab है या फिर सिंपली सपोर्टेड beam है, तो उस केस में हम कैसे इफेक्टिव स्पान कंसिडर करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। सेकंड जो है, जब हमारे पास या तो कॉन्टिन्यूस beam होगा या फिर कॉन्टिन्यूस slab होगी, तब हम लोग कैसे इफेक्टिव स्पान वहाँ पर कंसिडर करेंगे।
एंड लास्ट में जो है वो है हमारे पास कैंटिलीवर, मींस कैंटिलीवर slab हो गई या फिर कैंटिलीवर beam अगर हमारे पास प्रेजेंट है तो उस केस में हम लोग कैसे इफेक्टिव स्पान कंसिडर करेंगे। दोस्तों वन बाय वन करके मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ सिंपली सपोर्टेड का केस। मान लो ये मेरी कोई slab है या कोई beam है, ठीक है, ये इन सपोर्ट्स पर यहाँ पर रखी हुई है, ये मेरा सिंपली सपोर्टेड सपोर्ट्स है दोनों, ठीक है। तो दिस इज व्हाट माई, ये slab हो सकती है या फिर beam हो सकते हैं, और ये मेरे क्या है सपोर्टेड है जो कि सिंपली सपोर्टेड slab या फिर beam है। इसके लिए हमको एल इफेक्टिव कैलकुलेट करना है। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि जो ये सपोर्ट है इसकी विड्थ अगर मैं डब्लू बोलता हूँ, ये भी मेरा डब्लू हो गया, पहली बात। और सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस या बात करें हम क्लियर डिस्टेंस जो हो गया, मतलब कि ये जो डिस्टेंस है मेरा, इस डिस्टेंस को अगर मैं नाम दे रहा हूँ एल नॉट बोल देता हूँ, डेट इज इस पॉइंट से तो इस पॉइंट तक का जो दूरी है वो एल नॉट मेरी है। साथ में कि ये जो डेप्थ है इसकी slab की या फिर beam की, इसको अगर मैं डी बोल देता हूँ तो यहाँ पर जो एल इफेक्टिव मेरे को लिखना है दैट इज एल इफेक्टिव मैं किस तरह से लिख सकता हूँ वो मैं अभी आपको बताता हूँ। तो सबसे पहली बात जो आपको क्लियर होनी चाहिए वो क्या कि जो डब्लू है मेरा, डब्लू क्या है दोस्तों, डब्लू मेरा ये सपोर्ट का क्या, सपोर्ट की विड्थ है, ठीक है, दोनों सपोर्ट की विड्थ डब्लू डब्लू है, ये सेम भी हो सकता है अलग-अलग भी हो सकता है। अब ये जो slab या फिर जो beam रहेगा इसकी जो डेप्थ है वो डी बोल दिया हूँ मैं, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर आपको इसका इफेक्टिव स्पान बताता हूँ। इस फिगर में जब आप देखेंगे, ठीक है, तो पहले इसकी मैं बात करता हूँ। तो यहाँ से जो इफेक्टिव स्पान हम लोग लेंगे, या तो सीधे-सीधे आप क्या कर दो एल नॉट प्लस डी कर दो। एल नॉट क्या हो गया, ये जो हमारे स्पान्स है इन स्पान के बीच का जो डिस्टेंस है ये, इसको मैंने क्या नाम दिया दोस्तों, इस स्पान के बीच के डिस्टेंस को नाम दे रहा हूँ मैं एल नॉट. और डी जो है मेरी डी क्या होगी दोस्तों, इस beam या फिर slab की डेप्थ हो गई। या तो ये ले लूँगा या फिर, या फिर मैं आपको क्या बता रहा हूँ, या फिर आप एल नॉट ले सकते हो, एल नॉट जो कि हमारे स्पान्स के बीच की दूरी है, साथ में हाफ ऑफ इसका सपोर्ट का और हाफ ऑफ इसके सपोर्ट की विड्थ लेंगे। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि जो एल इफेक्टिव रहेगा वो मेरे को मिनिमम लेना है, मिनिमम लेना है किसका, या तो एल नॉट प्लस डी ले लो आप, या फिर L naught plus W by two plus W by two ले लो। इन दोनों में से जो भी मिनिमम होगा वो मेरी इफेक्टिव स्पान होगी, किसके केस में, सिंपली सपोर्टेड beam और slab के केस में।
एग्जाम्पल से मैं अगर आपको यहाँ पर बताना चाहूँ दोस्तों, तो यहाँ पर मैं मान लेता हूँ ये वाली जो वैल्यू मेरी सपोज 5 आई और ये वाली वैल्यू मेरी 6 आई, तो मेरे को जो यहाँ पर एल इफेक्टिव की वैल्यू जो देनी रहेगी वो मेरे को 5 यहाँ पर देनी रहेगी, क्योंकि मिनिमम हमको कंसिडर करना है। सो, मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गई होगी। कैसे हमने निकाला, हमने यहाँ पर जो कैलकुलेशन की वो मैं आपको बता चुका हूँ। दोस्तों सेकंड जो केस है, अगर इसके अंदर हम लोग को बात करनी है सेकंड केस में, तो सेकंड केस हम बात कर लेते हैं कॉन्टिन्यूस slab के लिए। क्या बोला मैं, कॉन्टिन्यूस slab या फिर कॉन्टिन्यूस beam के लिए। दोस्तों यहाँ पर मेरे पास देख सकते हो आप, एक सपोर्ट ये है, एक सपोर्ट ये है, एक सपोर्ट ये है। तो कॉन्टिन्यूस slab या फिर कॉन्टिन्यूस beam क्या हो गए, ऐसे सपोर्ट्स या ऐसे बीम्स या फिर ऐसे slab जिसके अंदर दो से ज़्यादा सपोर्ट्स है, तो उसको मैं क्या बोलूँगा, कॉन्टिन्यूस beam या फिर कॉन्टिन्यूस सपोर्ट। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ तक आपको चीज़ क्लियर हो गई होगी। दोस्तों मैं यहाँ पर बता देता हूँ, जो सपोर्ट है, सपोर्ट की विड्थ को मैं डब्लू बोल रहा हूँ। ठीक है, सपोर्ट्स की विड्थ को क्या बोल रहा हूँ, डब्लू बोल दे रहा हूँ। और इन सपोर्ट के बीच का जो डिस्टेंस है, डेट इज क्लियर डिस्टेंस, उसको हमने नाम दिया एल नॉट। ये चीज़ मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। अब अगर मेरी जो विड्थ है, डेट इज, मैं बोला विड्थ क्या, विड्थ क्या हो गई मेरी, विड्थ जो है डेट इज सपोर्ट की जो विड्थ है, अगर वो एल नॉट बाय ट्वेल्व, क्या बोले, एल नॉट बाय ट्वेल्व से छोटी आ रही है, डेट इज जो विड्थ हमने कैलकुलेट करेंगे, डेट इज विड्थ ऑफ मुझे सपोर्ट जो दिया है, इसकी अगर मेरी एल नॉट डिवाइडेड बाय ट्वेल्व आती है, एल नॉट क्या हो गया दोस्तों, ये जो दूरी मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दूरी मेरी क्या है, एल नॉट है। तो इस दूरी के वन ट्वेल्थ पोर्शन से छोटी अगर विड्थ आ जाती है तो यहाँ पर हम जो कंसिडर करेंगे L effective, L effective same to same होगा किसके, सिंपली सपोर्टेड के केस में, जो कि हमने इधर कंसिडर किया था। डेट इज मिनिमम ले लेंगे हम एल नॉट प्लस डी का या फिर L naught plus W by two plus W by two का। ठीक है, यहाँ तक। लेकिन, लेकिन क्या बोला, अगर मेरा ये केस आता है that is W is greater than L naught by twelve, that is जो विड्थ रहेगा सपोर्ट की वो ज़्यादा है अगर मेरी एल नॉट बाय ट्वेल्व से, सो उस केस में हम लोग यहाँ पर ये वाले क्राइटेरिया को यूज़ करेंगे जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। ये वाले क्राइटेरिया हम लोग फॉलो करेंगे। डेट इज़ मिनिमम लेना है मुझे किसका, L naught plus D by two का। क्या बोला, एल नॉट, यहाँ पर एल नॉट ये दूरी होगी और डी बाई टू क्या डेप्थ डिवाइडेड बाई टू। तो यहाँ पर मिनिमम लेंगे या तो इसका या फिर L naught plus W by two that is support की जो विड्थ रहेगी उसके डिवाइडेड बाई टू से करके। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर दोनों चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि जब आपके पास कॉन्टिन्यूस beam है तब अगर आपकी जो विड्थ है किसकी, सपोर्ट की विड्थ अगर एल नॉट बाय ट्वेल्व से कम है तो आप उसको same to same simply supported के जैसे ही ट्रीट करेंगे। लेकिन अगर आपकी width greater than L naught by twelve हो गई तब वहाँ पर आपको इसमें से मिनिमम लेना पड़ेगा, that is L naught plus में डी बाई टू ले लो। डी जहाँ पर क्या है, डेप्थ ऑफ द beam है या फिर slab है, वहीं आप या फिर L naught plus W by two, L naught तो हमारा क्या हो गया, क्लियर स्पान हो गया, जो कि आपको यहाँ पर फिगर में दिखाया गया है। साथ में डब्ल्यू जो है, जो विड्थ है किसकी, हमारे सपोर्ट की, divided by two, L naught plus width divided by two आपको ले लेना है। इसमें से जो भी कम आएगा वो हमारा आंसर हो जाएगा किसके लिए, L effective for continuous beam या फिर कॉन्टिन्यूस slab. ठीक है, यहाँ तक दोस्तों लास्ट में जो बचा है हमारे पास वो है कैंटिलीवर वाला। कैंटिलीवर के केस में कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल सा है। तो मान लेता हूँ ये कैंटिलीवर beam आप देख पा रहे होंगे आपके सामने, या फिर कैंटिलीवर slab हो सकती है। अब कैंटिलीवर beam या फिर कैंटिलीवर स्लैब्स कैसे देखने को मिलती है दोस्तों, जो हम लोग पोर्शन निकालते थे, छज्जा हो गया आपका, ठीक है, तो छज्जा जो हो गया वो एक प्रकार का क्या है, कैंटिलीवर slab है हमारा। और आपने देखा होगा जो beam को हम एक्सटेंड कर देते हैं, it is overhanging beam जो होता है ना, एक प्रकार का हमारा कैंटिलीवर की तरह बिहेव करता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे एल इफेक्टिव को कैलकुलेट करना तो कैसे करेंगे, सबसे पहले डी जो है, डी मेरा क्या हो गया, डेप्थ ऑफ द slab या फिर डेप्थ ऑफ द beam. वहीं एल नोट हम बात करेंगे तो एल नोट उसकी, अ, स्पान हो जाएगा, ठीक है, जो कि हमारा जहाँ पर, अ, फिक्स है, फिक्स से तो ओपन एंड तक की दूरी हो गई यहाँ पर एल नोट। तो इस केस में एल इफेक्टिव किस तरह से कैलकुलेट कर लेंगे आप, एल इफेक्टिव को कैलकुलेट करने के लिए L naught plus D by two आप सीधे सीधे रख देंगे। मतलब कि एल नोट आपको दिया रहेगा क्वेश्चन में, जो डेप्थ दी जाती है beam की या फिर slab की, उसको हाफ करके आपको एल नोट से जोड़ देना है, तो वहाँ से आपको एल इफेक्टिव देखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ तक। अब अगर बात करें दोस्तों कैंटिलीवर का केस एक और बनता है, डेट इज ये वाला, जिसके अंदर ओवरहैंगिंग आप देख पा रहे हैं कि ये यहाँ पर एक पॉइंट पर सपोर्टेड था, उसके बाद में फिर से ये इतना यहाँ पर ओवरहैंग है। तो इसमें सिंपल सा आपको क्या ध्यान रखना है कि डी जो हो गया, डी मेरा क्या है, D is the depth of the beam या फिर slab, और डब्ल्यू क्या है, विड्थ ऑफ द सपोर्ट. तो यहाँ से एल इफेक्टिव की सीधे सीधे वैल्यू आपको कैलकुलेट कर देनी है, वो कितना आ जाएगा आपका, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एल इफेक्टिव की वैल्यू सीधे सीधे हमको L naught plus W by two देखने को मिल जाएगी इस केस में।
क्लियर है? पहले केस में हमको एल इफेक्टिव की वैल्यू इस तरह से मिलेगी। अगर ऐसा कैंटिलीवर beam है तो एल इफेक्टिव की वैल्यू ये मिलेगी, और अगर इस टाइप का फिगर आपको देखने को मिलेगा जिसके अंदर की ओवरहैंगिंग पोर्शन है तो वहाँ पर आप एल इफेक्टिव की वैल्यू सीधे से एल नॉट प्लस जो सपोर्ट है विड्थ का, ठीक है, width of the support divided by two करेंगे तो वहाँ से आपको एल इफेक्टिव देखने को मिल जाएगी। मतलब कि मैं यहाँ पर आपको सीधी सी चीज़ बताया हूँ कि अलग-अलग तीनों बीम्स या slab के केस में एल इफेक्टिव किस तरह से हम लोग कैलकुलेट करते हैं। मैं दोस्तों यहाँ पर आपको इफेक्टिव स्पान इनका मतलब नहीं बताया हूँ, इसके अगर मीनिंग जानना है क्या होता है तो उसके लिए हमारी प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखें। यहाँ पर जस्ट मुद्दा था कि कैसे आप इनको कैलकुलेट करेंगे वो मैं आपको एक्सप्लेन किया हूँ। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.